Good morning students, welcome to Angan Public School आज हम Standard 7 में संसरी सबजेक पढ़ेंगे Standard 7 में संसरी सबजेक में आज हम जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं वो है Chapter 8 तो Chapter 8 कौन सा है? तो आप लोगों को पता होगा कि Chapter 8 में क्या दिया है? तो Chapter 8 है, वो है समय के बारे में तो आप लोगों का चेप्टर एट है समय, तो समय में क्या है, तो समय में आप लोगों ने जो लास्ट यर आप लोगों ने जो पड़ा था कि इसमें आप लोगों को अलग-अलग समय के बारे में बताय गया था कि एक आदस वादनम, दौददस वादनम, एक वादनम, दूई वादनम, चतुर वादनम ऐसे अलग-अलग तरके समय थे, यानि वन ओगलोग, टूगलोग, थी ओगलोग, अब इसमें थोड़ा नया आया है, यानि कि आप लोगों को वो हाफ पास्ट है, क्वाटर पास्ट है, उसको संस्रीथ में समझना है, तो साद, यानि कि जो 30 मिनिट्स होते है, तो उसे क्या कहते है, हाफ पास्ट, 15 मिनिट्स यानि सपाद, यानि कि 15 मिनिट्स होते है, सवा 3 है, सवा 2 है, इससे सवा 15 मिनिट्स कहते है, तो क्वाटर पास्ट है, क्वाटर पास्ट 2, क्वाटर रखना है तो कह समय तो सबसे पहले इसमें दिया है और 530 दिया है यानि साड़े 5 बजे है तो साड़े 5 को हम क्या कहेंगे तो साड़ पंच वादनम अब इसमें क्या है कि 630 दिया हुआ है यानि कि 630 यानि साड़ वादनम तो साड़ शड़ वादनम फिर इसमें 930 दिया है त तो 30 यानि शाद और 9 यानि 9 वादनम यानि कि half past 9 यानि स्वार्द 9 वादनम इसमें 2.5 बजे हैं यानि 2.30 हुआ है तो स्वार्द 3 वादनम इसमें अब 15 मिनिट के अकोडिंग चल रहे हैं यानि quarter past से चल रहे हैं तो सपात 3 वादनम 15 मिनिट को सपात बोलते हैं और 3 वाद 3 वादनम यानि कि सपात 3 वादनम सवा चार बजे है यानि 4.45 हुआ है तो सपात 4 वादनम 10.15 हुआ है तो सपात 10 वादनम और 8.15 हुआ है तो सपात 15 यानि और 8 वादनम आगे देखते है अब क्या दिया है तो पादोन यानि 45 यानि quarter two से हम चल रहे है तो पादोन दस वादनम यानि कि पौने 10 बजे है बोला जाता है 9.45 ऐसा बोला जाता है पर बोलते क्या है पौने 10 बजे ऐसा बोलते है मिनिट के अकोडिंग जाए तो इस तरह बोलते है और अबर के अकोडिंग जाए तो पौने 10 बोलते है तो पादोन 10 वादनम आगे देखते है कि पादोन 12 वादनम यानि कि पौने 12 बजे है तो उसे क्या कहते है पादोन 12 वादनम पौने 9 बजे है ऐसे तो बोलते है 45 पर पौ तो इसके बारे में हम समझते हैं, तो सबसे पहले हैं, question number one, for each of the given question, choose the option, that is the correct answer and write the laser corresponding to the answer in box provided, इसमें आप लोगों को अलग तरफ के क्या दिया हुआ है, जो time है, और watch में दिखाया गया है, तो नीचे option दिया है, तो जो हमें समझने है, look at the picture, look at the picture of the clock and answer the question, what is the time it is, तो इसमें सबसे पहले क्या है, picture में देखते हैं कि इसमें क्या दिया हुआ है, तो इसमें 5 है और 30 मिनिट हुई है, तो 30 मिनिट को हमने क्या समझा था, साध यानि कि हापा समझा था, तो 5.30 है, तो इसमें अलग अलग option दिया है, पादून पंचवादनम, साध पंचवादनम 97 पंचवादनम और only 25 counting तो राइट आंसर आएगा 5.30 है यानी कि 25 dal अब नीचे देखते हैं कि 3 जो 3 है 35 हुई है यानी कि 3 बज़े तीन बज़े और 15 मीनिट तो सबसी ऐसे क्या कहते हैं, तो सबसी क्या कहते हैं यानी सबसी कहते हैं, अब नेक्ष्ट है जो आप लोगों को नगा तैन फॉर्टी फायल दिया हूँ तो इसके बारे में हम क्या समझते हैं तो इसमें पॉने 10 बोलते हैं हम ऐसा बोला जाता है और मिनिट के कोडिंग जाए तो 9.45 बोलते हैं तो इसमें जो 45 बोला जाता है तो उसे क्या कहते हैं तो पादुन बोलते हैं यानि की quarter two तो रेखते हैं पादुन दर्ष वादनम, सपाद दर्ष वादनम, सपाद दर्ष वादनम, सपाद नव वादनम और साद द्वर नव वादनम तो राइट आंसर आएगा जो पॉने दर्ष बजे तो उसे क्या कहते हैं तो right answer आईगा option है पादोन 10 वादनम अब देखो नीचे जो आप लोगों को दिया है तो 630 दिया है आप लोगों को 7 पर दिया है पर पूरा 7 पर नहीं है इसलिए वो 630 होगा यानि कि 6 बच कर 30 मिनिट होई है तो उसे क्या गाएगा तो उसे सार्द बोलते है यानि हाप पास् तो शड़ वादनम शपाद शड़ वादनम पादो शड़ वादनम और सार्द शड़ वादनम तो right answer आईगा दी शार्द शड़ वादनम next look at the picture of the clock and answer question what time is it तो इसमें है सवा 4 बज़े यानि कि 4 बच कर 15 मिनिट होई है यानि 15 मिनिट होए तो 15 मिनिट को हम सपाद कहते है तो देखते है सपाद शड़ वादनम पादों शड़ वादनम साऱ् शड़ वादनम और पादों त्री वादनम तो right answer आईगा A सपाद बचे है यानि कि हम 11.45 कहेंगे मिनिट के अकोडिंग पर ऐसे बोलेंगे अगर के अकोडिंग तो पौने बारा बोलेंगे तो पौने बारा है तो क्या आएगा 45 है यानि कि आएगा पादों तो द्वादनम पादों द्वादनम साऱ् वादनम और सपाद वादनम तो right answer साध द्वश्वादनम और पादुन द्वीवादनम तो आंसर आएगा सपात द्वश्वादनम यानि option है B अब पॉने 9 यानि कि 8.45 हुए मिनिट के अकोडिंग पर अवर के अकोडिंग बोलते हैं तो पॉने 9 बोलते हैं हम 12.45 बोलते हैं तो पॉने 1 है तो अवर के अकोडिंग जाते हैं तो सपात द्वी वादनम पादुन दर्श वादनम स्वादनम और पादुन एक वादनम तो राइट आंसर इस दी पादुन एक वादनम नेश से आप लोगों को जो दिया है 230 दिया हुआ है यानि कि दो बच का 30 मिनिट डी हुई है तो इसमें क्या आएगा तो 30 को हम साध बोलेंगे तो सपात द्वी वादनम साध द्वी वादनम पादुन द्वी वादनम और साध द्वी वादनम तो राइट आंसर आएगा बी सवा 11 हुआ है यानि 11, 15 हुआ है तो क्या बोलेंगे 11, 15 को सपाद बोलेंगे पादो निकाझग वादळणम, पादो द्वादश वादणम, शपाद एकाधश वादणम और साह वादश वादणम तो आएगा शपाद एकादश वादनम option c अब क्या हुआ है पौने 2 बजे है अवर के according पौने 2 बजे वैसे 1.45 हुआ है तो हम क्या लिखेंगे तो उसमें अवर के अकोडिंग जाना है जब वर्ड्स में लिखना है तब तो आएगा सपाध द्वीवादनम पादों द्वीवादनम तो राइट आंसर आएगा बी पादों द्वीवादनम अब नीचे लिखा है व्राइड टाइम 3.30 इन संस्रीप त 30 मिनिट आएगा सार्ध, दो त्री आएगा 3 तो 17 वादटज वादण, सार्ध, ट्री वादण, सपाडश वादण तो right answer है बीष, सार्ध, ट्री वादण Next ये पादुन 22 वादण 22 वादण पने बादा हुए पर minute के according लिखना है जब नंबर में लिखो दब तो 11.45 आएगा तो राइट आंसर है 11.45 What is the, at what time should we take separate evening तो हम कब लेते हैं तो 1 quarter past 8, 6 o'clock, 9 o'clock और 7 o'clock तो आंसर आएगा A quarter past 8, पादूर मिस तो complete 5 minute quarter 2 और 2 daily तो आंसर आएगा A quarter 2, और A quarter 2 Next, match the following column A and B with column B properly तो first आएगों को column A, उसके साथ match कर दी है तो 4.45, 4.15 हुआ है तो क्या बोलेंगे सपाद चतूर वादनम 6.30 हुआ है तो साड़ शड़ वादनम 2.45 हुआ है यानि कि पादोन, पॉले 3 गोलते है तो आएगा पादोन 3 वादनम 7.15 हुआ है तो क्या बोलेंगे 15 को सपाद और साथ को शब्त तो सपाद शब्त वादनम 8.45 तो पादोन 9 वादनम Write the time given below in Sanskrit हमें जो नमबर दिये है उसका time Sanskrit में रिखना है तो 3.30 है तो साद 3 वादनम 10.15 है तो सपाद 10 वादनम 9.45 तो पादोन 10 वादनम क्योंकि पौने 10 वोले जाते है 4.15 है तो सपाद 4 वादनम 6.45 यानि पौने साथ बोलते है तो पादोन 17 वादनम और 11.30 है तो साद 11 वादनम तो student हमें यह जो chapter 3 इधर तक करना है यानि कि workbook में आप लोगों को इधर तक fill करना है और आप लोगों को जो notebook में लिखना है यानि कि जो watch है वो draw करके लिखनी है तो वो आप लोगों को textbook का है वो ही notebook में लिखना है Thank you कर दो कर दो